Hello friends, welcome back to my channel real one Madhu vlogger. और आप सब कैसे हो? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो स्टार्ट होने वाला है अब सर्दियों का मौसम और जिनकी है ड्राई स्किन तो उनको बहुत प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि ड्राई स्किन वालों को नॉर्मल टाइम में भी प्रॉब्लम होती है और जब सर्दियाँ आती हैं तो उनकी प्रॉब्लम और बढ़ जाती है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपके लिए लाई हूँ एक न्यू वीडियो, जिसमें आप जानेंगे कि ड्राई स्किन का ख्याल कैसे रखें और सर्दियों में अपनी स्किन को सॉफ्ट कैसे रखें। तो बने रहिए मेरे वीडियो में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगी कि जो फ्रेंड्स मेरे लिए न्यू हैं तो वो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन कर लें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियोस आप तक आसानी से पहुँच सकें। तो बने रहिए वीडियो में। आगे चलते हैं, उन पॉइंट्स को देखते हैं कि किस जिनकी जिनको अपना कर आप अपनी स्किन को सॉफ्ट रख सकते हैं, चमकदार बना सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स, टाइम को वेस्ट ना करते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। अक्सर कई लोगों को ड्राई स्किन की समस्या हो जाती है। रूखी त्वचा ऑयली स्किन से कहीं ज़्यादा नाजुक होती है। मौसम चाहे सर्दी का हो या गर्मी का हो, ड्राई स्किन की देखभाल बहुत ज़रूरी है, नहीं तो चेहरे पर झुर्रियाँ और रैशेज़ होने लगते हैं। आज हम आपको ड्राई स्किन की देखभाल और स्किन को सॉफ्ट बनाने के लिए कुछ आसान होम रेमेडी बताएंगे जो आपके लिए काफ़ी मददगार हो सकती है। और ड्राई स्किन होती क्यों है, इसका भी रीज़न होता है। इसका रीज़न जेनेटिक भी हो सकता है कि जेनेटिकली ऑयल बनाने वाले जो ग्लैंड्स हैं वो आपकी बॉडी में बहुत कम हैं, बहुत कम ऑयल पास कर रहे हैं, जिसकी वजह से आपकी स्किन ड्राई है। और इसीलिए आपकी स्किन ड्राई रहती है कि जैसे जेनेटिकली प्रॉब्लम जिनको होती है। और किसी किसी की स्किन ओनली विंटर सीजन में ड्राई हो जाती है। कभी-कभी हम ऐसा सोप या ऐसा प्रोडक्ट यूज़ करते हैं, उसके प्रभाव से भी स्किन ड्राई हो जाती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, नहाने से पहले बॉडी में ऑयल ज़रूर लगाएं और एक घंटे पहले या कुछ देर पहले आप इस प्रोटेक्टिव कवर बना सकते हैं। इसका जो भी ऑयल आप लगाएंगे उससे आपकी स्किन पर एक प्रोटेक्टिव कवर बन जाएगा, जिसे आप नहाएंगे तो आपका जो हार्श सोप है तो वो आपकी स्किन को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और नहाने के तुरंत बाद मॉइस्चराइज़र लगाएं। अगर नेचुरली नमी नहीं है तो आप बाहर से नमी दीजिए अपनी स्किन को, क्योंकि जिनकी ड्राई स्किन होती है उनके अंदर नेचुरली नमी की कमी होती है। तो आप नहाने के तुरंत बाद ही मॉइस्चराइज़र लगाइए, जिससे आपकी स्किन सॉफ्ट रहेगी। और इसके अलावा भी और भी बहुत से घरेलू उपाय हैं, तो आइए हम लोग जान लेते हैं कि वो कौन-कौन से घरेलू उपाय हैं जिससे आपकी स्किन बिल्कुल सॉफ्ट रहेगी नेचुरली। और जो ठंड का जो मौसम चल रहा है इससे आपको काफ़ी कुछ आपकी स्किन को राहत रहेगी।
तो उसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, नहाने के बाद आपको स्किन को कस के रगड़ के नहीं पोंछना है। इससे स्किन को नुकसान पहुँचता है और स्किन ड्राई हो सकती है, इसीलिए स्किन को नरम तौलिए की मदद से ही सुखाएँ। और नंबर दो पर है कि जब स्किन हल्की गीली हो तभी उसे मॉइस्चराइज़ करें। नहाने के बाद शरीर के पोर्स खुल जाते हैं और मॉइस्चराइज़र आसानी से आपकी स्किन में जाता है। वो इसीलिए नहाने के तुरंत बाद अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करें तो ये रूखी त्वचा के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। और नंबर तीन पर है शहद। ड्राई स्किन को सॉफ्ट बनाने के लिए शहद जो है वो बहुत ही लाभकारी होता है। ये एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र होता है। इसके प्रयोग से झुर्रियाँ और फाइन लाइंस की जो कमी हो जाती है, इसे आपके चेहरे पर 10 मिनट के लिए सीधे इस्तेमाल करें, चेहरे पर लगा के रखें और 10 मिनट बाद इसे आप धो सकते हैं। तो जिस जो आपके चेहरे पर फाइन लाइंस बन जाते हैं और झुर्रियाँ हो जाती हैं, उससे इसमें आपको काफ़ी कुछ आराम मिल सकता है। और नंबर चार पर है एलोवेरा। एलोवेरा त्वचा को स्वस्थ और चमकदार बनाता है। एलोवेरा को काट कर उसका जेल त्वचा और चेहरे पर लगाएँ और जब तक उसको सॉफ्ट हाथों से लगाते रहें, जब तक वो अच्छी तरह से आपकी स्किन में घुल ना जाए, इससे आपको बेहतर परिणाम मिलेंगे। आप हफ्ते में दो तीन बार इसको अपना सकते हैं त्वचा के लिए। और नंबर फाइव पर है पानी। त्वचा के लिए पानी बहुत ही अहम होता है, खासकर ड्राई स्किन वाले लोगों को भरपूर पानी पीना चाहिए। ये स्किन को अंदर से सॉफ्ट रखता है और बहुत ही मॉइस्चराइज रखता है स्किन को। तो आपको सात से आठ गिलास पानी डेली पीना चाहिए, क्योंकि सर्दी में हम लोग और भी लापरवाही करने लगते हैं, जिससे स्किन और ड्राई होने लगती है। और नंबर छः पर है नारियल। नारियल का तेल बहुत ही गुणकारी होता है, ये त्वचा को ज़रूरी पोषण देता है। और ड्राई स्किन पर नारियल का तेल लगा के आप हल्के हाथों से मसाज करें। जब तक इस पर मसाज करें वो अच्छे से एब्जॉर्ब ना हो जाए बॉडी में, जब तक इस पर मसाज करिए। तो जब तक ये पूरा सोख लेगी, जब स्किन के अंदर पूरा सोख लेगी, तब इसके आपको बेहतर परिणाम दिखाई देते हैं और स्किन बहुत ही सॉफ्ट रहेगी और शाइनिंग भी करेगी। और नंबर सात पर है नींबू। नींबू त्वचा के लिए क्लींजर का काम करता है और त्वचा को बेदाग और मुलायम बनाता है। ड्राई स्किन को सॉफ्ट बनाने के लिए रुई की मदद से चेहरे और गर्दन पर लगाएँ और 10 मिनट बाद इसे गुनगुने पानी से धो लें। हफ्ते में दो बार आप ये उपाय अपना सकते हैं। और नंबर आठ पर है ग्लिसरीन। स्किन को मॉइस्चराइज कर उसे सॉफ्ट और चमकदार बनाता है। ग्लिसरीन में गुलाब जल मिला के उसे ड्राई स्किन पर लगाएँ और कुछ देर के लिए उसे यूँ ही छोड़ दें। थोड़ी देर बाद चेहरे को धो लें। ये उपाय रूखी त्वचा से आपको निजात दिलाएगा। एक बार आप करके देखना। ग्लिसरीन में थोड़ी सी आप मलाई मिलाकर भी अपने जहाँ पर ड्राई लगता है आपको वहाँ लगा सकते हैं। हाथ पैरों में भी लगा सकते हैं और फेस पर तो लगाएं लगाएं।
नंबर नौ पर है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर में शहद, दही और जैतून का तेल मिला के पेस्ट तैयार कर लें और उसे चेहरे पर लगा लें। 10 से 15 मिनट लगा के रखें, फिर ठंडे पानी से चेहरा धो लें। हफ्ते में दो बार आप ऐसा कर सकते हैं। और नंबर टेन पर है ड्राई स्किन की देखभाल के लिए आप हमेशा माइल्ड साबुन और क्रीम का इस्तेमाल करें। ज़्यादा हार्श साबुन का इस्तेमाल ना करें। जिनकी ड्राई स्किन है उनको बहुत ही सॉफ्ट टाइप के साबुन का प्रयोग करना चाहिए, जिससे वो अपनी स्किन को अच्छा रख सकते हैं। क्योंकि एक तो ड्राई स्किन होती है, ऊपर से अगर हम लोग हार्श साबुन का प्रयोग करते हैं तो वो और ड्राइनेस फील होता है। तो जिनकी होती है स्किन <laughs> वही इसको समझ सकते हैं कि ड्राई स्किन से बहुत ही टेंशन होता है। जब सर्दी आती है तब तो बहुत ही टेंशन होता है। तो आशा है आपको ये उपाय, घरेलू उपाय अच्छे लगे होंगे और आप एक बार इनमें से कोई भी दो चार उपाय ट्राई कर सकते हैं और सर्दियों में ड्राई स्किन से निजात पा सकते हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा अपनी राय कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बाय बाय।